हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आपका अपने YouTube channel high education zone में। मैं हूं राज। दोस्तों जैसे कि दोस्तों हमारी सीरीज चल रही थी और 45 पार्ट दोस्तों हमने अपडेट कर दी हैं। उनके अंदर दोस्तों हमने 2000 प्लस क्वेश्चन जो है सारे पिछले एग्जाम्स में जो पूछे गए हैं और जो एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू को देखते हुए जो महत्वपूर्ण क्वेश्चन रहे हैं वो भी दोस्तों हमने उनके अंदर कवर कर दिए हैं। तो दोस्तों वो पार्ट आपने नहीं देखे हैं तो जरूर देख लें। और दोस्तों आज हम करेंगे 46 पार्ट, पार्ट के बारे में डिटेल से डिस्कशन इस वीडियो में। तो आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो वो जरूर कर लें ताकि लेटेस्ट वीडियो की अपडेट आप तक पहुंचती रहे। तो चलिए दोस्तों बिना टाइम बर्बाद किए शुरू करते हैं आज के फर्स्ट क्वेश्चन से। तो दोस्तों आज का हमारा सबसे पहला क्वेश्चन है, हरियाणा पंचायती राज अधिनियम के तहत वर्ष में कितनी बार मीटिंग बुलानी जरूरी कर दी है? तो दोस्तों एक वर्ष में मीटिंग बुलानी जो जरूरी कर दी है ये क्वेश्चन पूछा गया है। तो इसका जो सही जवाब जो रहेगा वो रहेगा ऑप्शन हमारा बी दोस्तों, राइट ऑप्शन बी रहेगा दो बार दोस्तों, ठीक है। एक अप्रैल में और एक अक्टूबर में दोस्तों दो बार मीटिंग बुलानी जो है अब हरियाणा पंचायती राज अधिनियम के तहत जो है जरूरी कर दी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों हमारा, जिले का मुख्य निर्वाचन अधिकारी कौन होता है? बात करें दोस्तों जिले के निर्वाचन अधिकारी की, तो इसका जो सही जवाब जो रहेगा वो रहेगा ऑप्शन हमारा बी दोस्तों, उपायुक्त। जिले का मुख्य निर्वाचन अधिकारी उपायुक्त होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों हमारा, बुढ़िया के रंग महल का निर्माण कब हुआ था? बुढ़िया के रंग महल की दोस्तों हम बात कर रहे हैं, तो इसका जो सही जवाब जो रहेगा वो रहेगा ऑप्शन हमारा बी दोस्तों, 1630 के अंदर जो है बुढ़िया के रंग महल का निर्माण हुआ था। तो दोस्तों बुढ़िया का रंग महल अंबाला में है या यमुनानगर में है, आप हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताओगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों हमारा, करनाल की सराय किसके काल की है? बात करें दोस्तों करनाल में बनी हुई जो सराय है वो किसके काल से है, तो किसके काल में उसका निर्माण किया गया था? तो इसका जो सही जवाब जो रहेगा वो रहेगा ऑप्शन हमारा डी दोस्तों, करनाल की सराय औरंगजेब औरंगजेब के काल की है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, वर्तमान में टोपरा कहां स्थित है? बात करें दोस्तों वर्तमान में टोपरे की, तो इसका जो सही जवाब जो रहेगा वो रहेगा ऑप्शन हमारा ए दोस्तों, यमुनानगर में। और पहले कहां था? अंबाला डिस्ट्रिक्ट में। तो दोस्तों अंबाला से इसको स्थानांतरित करके जो है यमुनानगर लाया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों हमारा, बैसाख शुक्ल तृतीया को कौन सी जयंती मनाई जाती है? यानी दोस्तों बैसाख शुक्ल तृतीया को जो जयंती बनाई जाती है उसके बारे में पूछा गया है। तो इसका सही जवाब जो रहेगा वो रहेगा ऑप्शन हमारा सी दोस्तों, परशुराम जयंती जो है बैसाख शुक्ल तृतीया को बनाई जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों हमारा, रोहतक के खोखरा कोट में कौन सी धर्म की मूर्तियां मिली है? तो बात करें दोस्तों रोहतक के खोखरा कोट की, तो इसका सही जवाब जो रहेगा वो रहेगा ऑप्शन हमारा बी दोस्तों, जैन धर्म की जो मूर्तियाँ जो है काफ़ी फ़ेमस रही है और वो मिली है। जैसे मिताथल भिवानी से भी बहुत सारे सिक्के डालने के सांचे वगैरह मिले हैं और समुद्र का गुप्त काल के सिक्के भी दोस्तों वहीं से मिले हैं, सोने व तांबे के सिक्के जो अच्छे क्वेश्चन मिलते हैं। कुषाणकालीन सोने का स्तंभ है जैसे, और भी दोस्तों हर्षकालीन मुद्राएँ जैसे सोनीपत से। तो जो हमारी ट्रिकली वीडियो है, अगर वो आपने नहीं देखी है तो ज़रूर देख लें। उनके अंदर दोस्तों सारी मुद्राएँ व सारी मूर्तियाँ कहाँ से मिली है वो हमने जो है कवर कर दी है। नेक्स्ट क्वेश्चन, रेवाड़ी की लाल मस्जिद का निर्माण कहाँ हुआ था? सॉरी, कब हुआ था? तो रेवाड़ी के लाल मस्जिद की हम बात करें तो इसका सही जवाब जो रहेगा वो रहेगा ऑप्शन हमारा बी दोस्तों 1570 में रेवाड़ी की लाल मस्जिद का निर्माण हुआ था। एक दोस्तों लाल मस्जिद हमारी रोहतक के अंदर है, एक लाल मस्जिद हमारी रेवाड़ी के अंदर है। तो दोनों के दोनों मस्जिद दोस्तों अलग अलग हैं और अपने टाइम की काफी फ़ेमस हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टोपरा से जो अशोक स्तंभ प्राप्त हुआ है उस पर कितने अभिलेख अंकित है? तो टोपरा से जो दोस्तों अभिलेख प्राप्त हुआ है उसमें अभिलेख है, राइट ऑप्शन है हमारा सी, सात अभिलेख उस पर अंकित है। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों हमारा, जैन धर्म की मूर्तियाँ कहाँ से मिली है? बात की गई दोस्तों जैन धर्म की मूर्तियों की, तो इसका सही जवाब जो रहेगा वो रहेगा ऑप्शन हमारा ए दोस्तों, स्थल बोहर रोहतक से जैन धर्म की मूर्तियाँ जो है वो प्राप्त हुई है। एक दोस्तों जैन मूर्तियों सिंपल बात करें हम तो वो दोस्तों हमारा हांसी हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि जैन की मूर्तियों की तरफ़ जैसे ही देखा मैंने हंसा तो वो हांसी, तो ऐसे भी हमने एक ट्रिक बनाई थी, तो वो दोस्तों अलग है, ये अलग है, दोनों का आपस में जो है कोई मैचिंग नहीं है, दोनों अलग अलग हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिंदू पुराणों में चिकित्सक धन्वंतरी किसे कहा जाता था? तो इसका सही जवाब जो रहेगा वो रहेगा ऑप्शन हमारा बी दोस्तों, देवियों को जो है हिंदू पुराण में चिकित्सक धन्वंतरी जो है वो कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों हमारा, वह प्रसिद्ध स्थान जहाँ 700 भिक्षु निवास करते थे, तो इसका सही जवाब जो रहेगा वो रहेगा ऑप्शन हमारा बी दोस्तों, थानेसर के अंदर जो है प्रसिद्ध स्थान है जहाँ पर 700 भिक्षु निवास करते थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, स्थल बोर रोहतक से कौन सी मूर्ति मिली है? तो स्थल बोर रोहतक की हम बात करें तो काफी सारी मूर्तियाँ यहीं से मिली है, तो इसका सही जवाब जो रहेगा वो रहेगा ऑप्शन हमारा डी दोस्तों, उपरोक्त सभी। पार्श्वनाथ, शांतिनाथ और दोस्तों चक्रु स्त्री की सभी मूर्तियाँ जो है हमारी रोहतक से स्थल बोहर से मिली है। स्थल बोहर का दोस्तों निर्माण की बात करें तो चौरंगीनाथ और पुनर्निर्माण की बात करें तो मस्तनाथ ने करवाया था। बहुत ज्यादा अच्छे क्वेश्चन इस मठ से उठाए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों हमारा, हरियाणा में प्रवाहित होने वाली नदियों का वर्णन किसमें मिलता है? तो इसका सही जवाब जो रहेगा वो रहेगा ऑप्शन हमारा बी दोस्तों, वामन पुराण के अंदर जो है हरियाणा में बहने वाली नदियों का काफी वर्णन किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रोहतक की समृद्धि का उल्लेख किया गया है। रोहतक की समृद्धि की हम बात करें तो राइट ऑप्शन रहेगा हमारा ऑप्शन सी दोस्तों, जैन काव्य के अंदर जो है रोहतक की समृद्धि का काफी उल्लेख किया गया है। बढ़ लेते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तीज त्योहार से संबंधित है। तीज त्योहार की दोस्तों हम बात करें तो ये सभी जो वर्डिंग की गई है इसके अंदर कोथली है, सिंधारा है। कोथली को दोस्तों सिंधारा कहते हैं। और श्रावण मास जो अब चल रहा है दोस्तों, ठीक है, जो सर्वाधिक महत्वपूर्ण आनंद मतलब एक टाइप से उत्सव है जो लहलाती फसलों को देखकर किसान आनंदित होने की स्थिति को बोध कराता है। इस त्योहार में जो विवाहित लड़कियां अपने पिता के घर नहीं आ पाती उनके पास जो है ये उपहार भेजा जाता है। और कोथली दोस्तों काफी जगह पर काफी जो है फेमस भी है, जो अपने ससुराल पक्ष से अपनी बहू के लिए जो उसके मायके के लिए जो भेजा जाता है सावन के अंदर, उसको सिंधारा के नाम से भी दोस्तों जानते हैं। तो ये सभी शब्द जो है वो तीज यानी सिंधारा, कोथली, श्रावण मास से जुड़े हुए हैं। और दोस्तों इससे रिलेटेड क्वेश्चन हर एक एग्जाम में दे दिया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, वर्षा ऋतु के आरंभ होने की सूचना किस त्योहार से मिलती है? अगर वर्षा ऋतु की हम बात करें तो राइट ऑप्शन रहेगा हमारा बी दोस्तों, बडलिया नवमी। और बडलिया नवमी दोस्तों आषाढ़ के दूसरे पखवाड़े में ये मनाया जाता है। और ये भी दोस्तों कृषि प्रधान समाज से ही जुड़ा हुआ है, जो हर्षोल्लास से मनाया जाता है। और भी दोस्तों जैसे मकर संक्रांति चौदह जनवरी को मनाया जाता है, जिसको जिसको ऋतु परिवर्तन का पर्व भी कहा जाता है। तो काफी अच्छा क्वेश्चन उससे भी बनता है। और इसके इसके अलावा दोस्तों जो सिली साते हैं, जिसको बासोड़ा भी कहा जाता है, जिसके अंदर बुद्ध माता की पूजा की जाती है बासी अन्न खाकर। तो दोस्तों जो बासोड़ा है उसी को सिली साते कहा जाता है। ये क्वेश्चन भी जरूर कवर कर लें। इसके अलावा दोस्तों लोहड़ी जो संक्रांति के एक दिन जो है पूर्व मनाया जाता है, तो वो क्वेश्चन भी दोस्तों सिखों से जुड़ा हुआ है और अच्छा क्वेश्चन बनता है। इसके अलावा जैसे बैसाखी है, तेरह अप्रैल को मनाया जाता है, जो हमारे मुख्य रूप से पिंजौर पंचकुला के अंदर काफी जो फेमस है और वहां मेला भी लगता है पिंजौर के उद्यानों में। तो दोस्तों ये कुछ फेमस हमारे त्योहार हैं हरियाणा के, वो भी जरूर कवर कर लें। जैसे कि निर्जला व्यास की बात करें तो ज्येष्ठ माह के दूसरे पखवाड़े में निर्जला व्यास भी जो है त्योहार मनाया जाता है। गणगौर नृत्य दोस्तों वो भी फेमस है और गणगौर हमारा त्योहार भी है। तो दोस्तों मार्च अप्रैल के अंदर गणगौर जो हमारा त्योहार है वो मनाया जाता है। तो दोस्तों जैसे रामनवमी है, सिली साते हैं, दशहरा उत्सव है जो रोहतक में काफी फेमस है। तो दोस्तों ये कुछ अच्छे क्वेश्चन बनते हैं इससे। सलोनी भी है, भाई बहनों का त्योहार, और क्वेश्चन पूछा भी जा सकता है सलोनी से, तो ये भी दोस्तों जरूर कवर कर लें, हो सकता है नेक्स्ट एग्जाम में ऐसे क्वेश्चन देखने को मिल जाए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्राचीन काल में जैन धर्म की गतिविधियों का केंद्र रहा है। तो दोस्तों प्राचीन काल में जैन धर्म की गतिविधियों के केंद्र की हम बात करें तो राइट ऑप्शन रहेगा हमारा सी, सिरसा और हांसी। दोस्तों दोनों ही जो है प्राचीन काल में जो हमारे जैन धर्म की गतिविधियों का केंद्र रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों हमारा, भगवान परशुराम ने अनेकों यज्ञ कहां पर किए थे? तो भगवान परशुराम की हम बात करें तो राइट ऑप्शन रहेगा हमारा सी, राम राय। दोस्तों भगवान परशुराम ने अनेकों यज्ञ वहां पर किए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों हमारा, गुगा नवमी उत्सव किससे संबंधित है? तो गुगा नवमी उत्सव की अगर हम बात करें तो राइट ऑप्शन रहेगा हमारा बी दोस्तों, ये एक सांपों से जुड़ा हुआ जो है त्योहार है, गुगा नवमी, जो महेंद्रगढ़ ज़िले के कनीना और डहीना और नारनौल में दोस्तों भादो जो महीना होता है, उसके कृष्ण पक्षी नवमी को ये उत्सव मनाया जाता है। तो ये दोस्तों हमारा सांपों से जुड़ा हुआ नृत्य है, सॉरी त्योहार है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, गुरु गोविंद सिंह ने खालसा पंथ की स्थापना कब की थी? तो ये सिंपल सा क्वेश्चन है और काफ़ी बार फ़ेमस जो है क्वेश्चन है तो पूछा भी गया है। तो राइट ऑप्शन हमारा रहेगा बी दोस्तों, सोलह सौ निन्यानवे के अंदर जो है गुरु गोविंद सिंह ने खालसा पंथ की स्थापना की थी। और दोस्तों हमारा बैसाखी भी इसी से, इसी के साथ जुड़ा हुआ जो है त्योहार है। नेक्स्ट क्वेश्चन, उन्नीस सौ सैंतालीस को कौन सी मस्जिद को मंदिर का रूप दे दिया गया था? तो दोस्तों मंदिर को मस्जिद बनाया था, सॉरी मस्जिद को मंदिर यहाँ पर बनाया गया है। तो ऑप्शन जो रहेगा वो रहेगा दोस्तों ऑप्शन हमारा सी दोस्तों, दीनी मस्जिद। उन्नीस सौ सैंतालीस को जो है मस्जिद को मंदिर रूप का रूप दे दिया गया था। और दोस्तों ये सारी की सारी मस्जिद जो है, जो है हमारी रोहतक के अंदर है, जैसे शीशे वाली मस्जिद है, काजी मस्जिद है, लाल मस्जिद है, दीनी मस्जिद है। तो ये दोस्तों जरूर कवर कर लें, रोहतक की कुछ फेमस मस्जिद है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शमसुल उलेमा की उपाधि अंग्रेजों ने किसे दी थी? तो इसका सही जवाब जो रहेगा वो रहेगा ऑप्शन हमारा सी दोस्तों, अल्ताफ हुसैन हाली को 1904 के अंदर जो है शमसुल उलेमा की उपाधि दी थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों हमारा, राजीव गांधी परिवार बीमा योजना कब शुरू की गई थी? तो राजीव गांधी परिवार बीमा योजना दोस्तों राइट ऑप्शन जो रहेगा वो रहेगा ऑप्शन हमारा बी, एक अप्रैल 2006 को राजीव गांधी परिवार बीमा योजना शुरू की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों हमारा, हरियाणा में ख्याति प्राप्त संस्थान कहाँ है? ख्याति प्राप्त प्रबंधन संस्थान की हम बात करें तो राइट ऑप्शन रहेगा हमारा ऑप्शन डी दोस्तों, गुरुग्राम के अंदर जो है ये संस्थान स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों हमारा, पंडित मांगे मांगेराम का संबंध किस कला की विधा से है? अगर पंडित मांगेराम की दोस्तों हम बात करें तो राइट ऑप्शन रहेगा हमारा ए, सांग परंपरा से उनका संबंध माना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों हमारा, निम्नलिखित में से कौन सी नदी हरियाणा के अरावली पर्वत श्रेणी से जुड़ी हुई है? तो इसका सही जवाब जो रहेगा वो रहेगा दोस्तों ऑप्शन हमारा डी, कृष्णावती नदी जो है दोस्तों वो अरावली पर्वत श्रेणी से जुड़ी हुई है। टांगड़ी, मारकंडा और घग्गर दोस्तों हमारी शिवालिक की नदियाँ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों हमारा, पेहोवा का मेला जो है किस महीने में लगता है? पेहोवा की दोस्तों मेले की हम बात करें तो राइट ऑप्शन जो रहेगा वो रहेगा ऑप्शन हमारा बी दोस्तों, मार्च के महीने में जो है पेहोवा का मेला लगता है और काफी फेमस भी है कुरुक्षेत्र के अंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों हमारा, नगर पालिका का प्रमुख कौन होता है? नगर पालिका के प्रमुख की हम बात करें तो राइट ऑप्शन रहेगा हमारा बी दोस्तों, चेयरमैन जो है नगर पालिका का प्रमुख होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों हमारा, अपना देश पत्र के संपादक कौन रहे हैं? दोस्तों बात करें अपना देश पत्र के संपादक की तो राइट ऑप्शन रहेगा इसका हमारा ऑप्शन सी, बनारसी दास गुप्ता दोस्तों अपना जो पत्थर है, जो अपना देश पत्र के संपादक रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों काफी इंपॉर्टेंट है, हो सकता है एग्जाम में पूछ लिया जाए, हरियाणा के वर्तमान मुख्यमंत्री का जन्म कब हुआ था? तो राइट ऑप्शन रहेगा हमारा ए, पांच मई उन्नीस सौ चौवन को दोस्तों हरियाणा के वर्तमान मुख्यमंत्री का जन्म हुआ था। तो दोस्तों ये क्वेश्चन भी जरूर कवर कर लें, क्योंकि एक, एक एग्जाम में साक्षी मलिक की डेट ऑफ बर्थ पूछी गई थी, ठीक है। तो ये हल्के फुल्के क्वेश्चन भी जरूर कवर करें। पशु चिकित्सा टीकाकरण संस्थान कहां पर है? तो इसका सही जवाब जो रहेगा वो रहेगा ऑप्शन हमारा सी, हिसार के अंदर पशु टीका जो हमारा संस्थान है वो स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, हरियाणा की कितने प्रतिशत भूमि कृषि योग्य है? तो ये दोस्तों कमेंट बॉक्स में आपको रिप्लाई करना है, क्योंकि ये क्वेश्चन मैंने पिछली वीडियो में शायद कवर कर दिया था। तो दोस्तों कृषि योग्य भूमि कितनी है आपको हमें कमेंट में बताना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नारनौल शहर पंद्रहवीं शताब्दी में किसका भाग था? राइट ऑप्शन रहेगा इसका दोस्तों ऑप्शन हमारा बी, जयपुर का, ठीक है। नारनौल शहर पंद्रहवीं शताब्दी में किसका भाग था? जयपुर का। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों हमारा, अग्रवाल समाज का प्रमुख केंद्र रहा है। अग्रवाल समाज की दोस्तों हम बात करें तो राइट ऑप्शन रहेगा हमारा ऑप्शन डी, हिसार दोस्तों अग्रवाल समाज का प्रमुख केंद्र रहा है। और आज का दोस्तों एक टाइप से हमारा लास्ट क्वेश्चन जो रहेगा वो रहेगा महेंद्रगढ़ में स्थित है। तो महेंद्रगढ़ की हम बात करें तो दोस्तों बीरबल का छत्ता, माधोगढ़ का किला, चार गुम्बद दोस्तों और उपरोक्त सभी राइट ऑप्शन डी रहेगा, ठीक है। तो ये सभी के सभी जो है महेंद्रगढ़ में स्थित है। तो दोस्तों ये थे कुछ आज के मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन। कैसी लगी वीडियो एक छोटा सा लाइक जरूर कर दें। और दोस्तों जो पिछली वीडियो के क्वेश्चन है वो हमने उठाए हैं, तो इसका आपको कमेंट बॉक्स में रिप्लाई करना है। हरियाणा की कितने प्रतिशत भूमि क्षारीय व लवणता से ग्रस्त है, ये दोस्तों आपको कमेंट बॉक्स में बताना है, क्वेश्चन नंबर एक लिख के। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों हमारा, मिट्टी की लवणता को ह्रास हो जाना क्या कहलाता है? तो इसका भी दोस्तों रिप्लाई करना है। रे कलर दोनों भीगी क्या कहा जाता है मिट्टी की लवणता या ह्रास हो जाना? तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर दो लिख के इसका रिप्लाई करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कृषि का निर्देश थ्रू किसे कहा जाता है? तो इसका भी दोस्तों जल्द से जल्द आपको रिप्लाई करना है एक ही मैसेज के थ्रू। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चार शिवालिक की मिट्टियां, ओ सॉरी चार नंबर क्वेश्चन है, शिवालिक की मिट्टियां कहाँ पाई जाती है? पंचकुला में, अंबाला में, यमुनानगर में या उपरोक्त सभी में? नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, लाल चेस्टनट मृदा हरियाणा में कहाँ पाई जाती है? दोस्तों पिछली वीडियो के अंदर जो क्वेश्चन कवर किए थे उसके बारे में सेल्फ टेस्ट ये जो है, अगर वो नहीं देखी है तो वो जरूर देख लें। हरियाणा में चट्टानी तल की मिट्टियां का विस्तार कहां पर विस्तृत है? उत्तरी भाग में, दक्षिणी भाग में या पूर्वी भाग में? तो इसका दोस्तों आपको रिप्लाई करना है। और आज का दोस्तों लास्ट क्वेश्चन है हमारा, मृदा अपवर्धन को रोकने के क्या उपाय करने चाहिए? तो दोस्तों ये सात क्वेश्चन आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। अगर पिछली वीडियो देख रखी है तो, नहीं देख रखी तो दो, दोस्तों थोड़ा सा टाइम निकाल के जरूर देख लें। तो दोस्तों आज के ये थे कुछ मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन। कैसी लगी वीडियो एक छोटा सा लाइक जरूर कर दें दोस्तों, और आप हमारे चैनल पे नए आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लें ताकि लेटेस्ट वीडियो की अपडेट आप तक पहुंचती रहे। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक नमस्कार, जय हरियाणा, जय भारत।